हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है HPCL की तरफ से, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से रिक्रूटमेंट Notification जारी करा गया है ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए। 290 से ज़्यादा की वैकेंसी है जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। कुछ रिक्रूटमेंट जो है वो Technical पोस्ट के लिए है, यानी कि आप बी बी टेक डिप्लोमा के साथ अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा ग्रेजुएशन एम बी ए वालों के लिए भी रिक्रूटमेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगी। डिटेल में हम लोग इसके पूरे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करने वाले हैं, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करने वाले हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है उसके बारे में बात करेंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़, हर एक डिटेल का पता चल जाए। ये है दोस्तों Notification जो कि जारी करा गया है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से। वैकेंसीज की बात करें, सबसे पहले इंजीनियर्स की पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं। उससे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स बता देता हूं कि 23 जून से आवेदन शुरू हैं, 22 जुलाई तक चलेंगे। इसी के बीच में आपको अप्लाई करना है। बात करें दोस्तों यहाँ पे जो है वो इंजीनियर की पोस्ट के लिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, सिविल, अगर आपने जो है वो 4 साल का जो है वो डिग्री कर रखा है मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, इंस्ट्रूमेंटेशन में, सिविल इंजीनियरिंग में, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। मैक्सिमम एज लिमिट 25 साल रखी गई है। किसी भी तरह का एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा गया है, फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो मैकेनिकल के लिए 103 वैकेंसी है, 42 इलेक्ट्रिकल के लिए है, 30 इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए है और 25 जो है वो सिविल के लिए है। इसके अलावा केमिकल इंजीनियर जो है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। 4 साल का केमिकल इंजीनियरिंग डिग्री आपने ले रखी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। 7 वैकेंसी यहाँ पे है। इंफॉर्मेशन सिस्टम्स ऑफिसर के लिए यहाँ पे दोस्तों 5 वैकेंसीज है। 4 साल का अगर आपने इंजीनियरिंग कर रखा है, डिग्री कर रखा है कंप्यूटर साइंस में, IT में, आप अप्लाई कर सकते हैं। सेफ्टी ऑफिसर के लिए उत्तर प्रदेश में अगर आपने 4 साल की जो है वो मैकेनिकल, सिविल में जो है या इलेक्ट्रिकल में, केमिकल में डिग्री ले रखी है, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। ये डिग्री या डिप्लोमा जो है इंडस्ट्रियल सेफ्टी में होना चाहिए तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जो कि उत्तर प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट से जो है वो होना चाहिए। और यहाँ पे आपको जिस भी सेफ्टी ऑफिसर की पोस्ट के लिए आवेदन करना है, मान लीजिए ये उत्तर प्रदेश है तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। इसी तरह अलग-अलग जगह पे ये जो है वो पोस्ट है तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आती है, आप अप्लाई कर सकते हैं डिग्री के साथ। तो ये सेफ्टी ऑफिसर उत्तर प्रदेश है, ये तमिलनाडु है, सेम डिग्री के साथ, डिप्लोमा के साथ साथ में जो है वो आपको नॉलेज है वहाँ की लोकल लैंग्वेज की, आप अप्लाई कर सकते हैं। तमिलनाडु, केरला में है सेफ्टी ऑफिसर की, गोवा में है, इसके अलावा जो है और भी एक दो जगह पे है, आप आके चेक कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। फायर एंड सेफ्टी ऑफिसर के लिए भी यहाँ पे दोस्तों जो है वो बी बी टेक आपने कर रखी है, फायर एंड सेफ्टी इंजीनियरिंग कर रखी है, आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा और भी चीज़ें यहाँ पे लिखी गई हैं, आप आके रीड कर सकते हैं। क्वालिटी कंट्रोल ऑफिसर में 27 वैकेंसीज है, 27 ईयर मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। 2 साल की अगर आपने एमएससी कर रखी है केमिस्ट्री में, एनालिटिकल, फिजिकल, ऑर्गेनिक, तो आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो है वो 3 साल का एक्सपीरियंस आपको चाहिए।
इसके अलावा जो है वो ब्लेंडिंग ऑफिसर के लिए भी यहाँ पे तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, सेम क्वालिफिकेशन के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। चार्टर अकाउंटेंट की रिक्रूटमेंट है, यहाँ पे भी आप जो है वो चाहें तो अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एचआर ऑफिसर की रिक्रूटमेंट है जिसमें कि एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, दो साल की आपने पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कर रखी है एचआर में, पर्सनल मैनेजमेंट में, इंडस्ट्रियल रिलेशन में, साइकोलॉजी में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं, या एमबीए आपने स्पेशलाइजेशन में कर रखी है एचआर में, पर्सनल मैनेजमेंट में आप अप्लाई कर सकते हैं। वेलफेयर ऑफिसर विशाख रिफाइनरी के लिए आपको जो है वो तेलुगु लैंग्वेज की नॉलेज है और साथ में डिग्री है आपके पास आर्ट्स की, साइंस की, कॉमर्स की, साथ में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है या डिप्लोमा है आपके पास जो है, तो आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इंडस्ट्रियल रिलेशन में चल जाएगा, पर्सनल मैनेजमेंट में चल जाएगा, एचआरएम में जो है वो चल जाएगा, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वेलफेयर ऑफिसर मुंबई रिफाइनरी में भी रिक्रूटमेंट है, डिग्री डिप्लोमा कर रखा है सोशल साइंस में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड स्टेट से, यूनिवर्सिटी से, माफ़ कीजिएगा ये महाराष्ट्र स्टेट से होना चाहिए और साथ में मराठी लैंग्वेज का जो है आपको ज्ञान होना चाहिए, बिना एक्सपीरियंस के आप अप्लाई कर सकते हैं। लॉ ऑफिसर के लिए दोस्तों यहाँ पे एक एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया और मैनेजर, सीनियर मैनेजर इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पे नौ से बारह साल तक का एक्सपीरियंस जो है वो मांगा गया है। सिलेक्शन प्रोसेस की दोस्तों बात करते हैं तो यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद ग्रुप टास्क, पर्सनल इंटरव्यू, ये सारी चीज़ें आएंगी और इसके बाद ही आपका सिलेक्शन हो पाएगा। अगर बात करें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और यहाँ पे जनरल एप्टीट्यूड आएगा, इसके अलावा टेक्निकल प्रोफेशनल नॉलेज चेक करी जाएगी और बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए आप Notification रीड करिए। इसके अलावा दोस्तों सैलरी की बात करें तो ग्रेड के हिसाब से उन्होंने सैलरी का स्ट्रक्चर यहाँ पे बताया। ई टू वालों के लिए सिक्सटीन पॉइंट टू सिक्स लाख तक जो है वो सी टी सी रह सकता है, बाकी सी ग्रेड वालों के लिए twenty six point nine six seven lakh और इसके अलावा डी ग्रेड वालों के लिए thirty one point four two lakh तक जो है आपका सी टी सी रहेगा। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए Notification रीड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुरुआत में ये प्रोबेशन पीरियड पे रहेगा एक साल के लिए, उसके बाद जैसे ही आप सक्सेसफुली कंप्लीट कर जाएंगे वो प्रोबेशन पीरियड, उसके बाद आपको जो है वो रेगुलर जो ग्रेड पे जो है वो सैलरी मिलना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा रिजर्वेशन एज पर रूल आपको मिलेगी अगर आप रिजर्वेशन ढूंढ रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों जो है बात करें एप्लीकेशन प्रोसेस की तो तेईस जून से आवेदन शुरू हो रहे हैं जो चलेंगे बाईस जुलाई दो हज़ार बाईस तक। इसी के बीच में आपको अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है, यहाँ पे लिंक दिए हुए हैं, अलग से लिंक वहाँ पे ही जनरेट हो जाएगा। शुरुआत में हम जिस पेज पे थे उसका लिंक भी आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो हालांकि थोड़ी ज़्यादा है, इलेवन हंड्रेड एटी रुपीज़ जो है वो फीस आपको पे करनी है अगर आप अनरिजर्व से आते हैं, ओबीसी से आते हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं। अच्छी बात यह है कि S C S T person with benchmark disability वाले बिना फीस के अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन मोड से आपको अप्लाई करना है। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई उनकी Notification में जारी करी गई है आज ही के दिन। अगर आप रीड करना चाहते हैं Notification लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तेईस तारीख से जाके आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बहुत अच्छी रिक्रूटमेंट जो है वो आ रही है HPCL की तरफ से। थैंक यू वेरी मच दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं कमेंट सेक्शन में पूछिए। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।